नमस्कार, मैं mohit shrimali आप सभी का स्वागत करता हूँ आज के विशेष प्रोग्राम khel grahon ka में। आज हम बात करने जा रहे हैं numerology के सब्जेक्ट पे। कैसे आपके नाम का पहला अक्षर आपके स्वभाव को निर्धारित कर सकता है। यदि आपने कभी कल्पना भी की हो कि अक्षरों के बिना आप अपनी कोई भी बात कर सकें, बता सकें या समझा सकें, आप स्वयं को असफल पाएंगे, क्योंकि बिना अक्षर के कोई बात कहना असंभव है। अक्षरों से शब्द और शब्दों से वाक्य बनते हैं। शब्दों के ही अर्थ होते हैं। किसी एक अक्षर का क्या महत्व है, पर ank jyotish में एक ही अक्षर को भी बहुत महत्व दिया गया है। एक एक अक्षर का कितना महत्व है, इस बात का ज्ञान तो आपको हो ही गया होगा। व्यक्ति के नाम से राशि निकालकर फलादेश करना भारत में ही प्रचलित हो, ऐसी बात नहीं है। नाम के अक्षरों से व्यक्ति के बिहेवियर का विश्लेषण वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स भी करते आए हैं। इसका मतलब अक्षरों का महत्व जान लेना बहुत आवश्यक है। प्रायः सभी धर्मों में, देशों में नाम का महत्व है। नाम के महत्व के कारण ही बहुत से राजघराने एवं धनी परिवारों के अलावा बहुत से सामान्य जन भी पीढ़ियों तक एक ही नाम का चलाते आए हैं। इसी प्रचलित नाम के आगे या तो जूनियर या सीनियर या फर्स्ट या सेकंड लगा देते हैं। इंग्लैंड के राजघरानों में जॉर्ज या एडवर्ड चले आ रहे हैं। फ्रांस में वैसे लुई और हेनरी चले आ रहे हैं। भारत में भी चंद्रगुप्त, हर्षवर्धन, विक्रमादित्य जैसे नाम चले आ रहे हैं। नाम के महत्व के कारण ही यह सब चलता रहा है। इतनी प्रसिद्धि, इतना मनोबल मिलना सिर्फ नाम के पहले अक्षर से अगर जाहिर हो तो आप सोचिए कि आपका जो नाम है वो कितना इंपॉर्टेंट है आज की तारीख में आपको जानना कि वो क्या कहता है। आइए अब आपको इंग्लिश Alphabets के प्रत्येक अक्षर के रहस्य की जानकारी से अवगत कराता हूं। इससे आपको मालूम पड़ेगा कि आपके नाम के अक्षर में क्या रहस्य छिपा है। ऐसे अनेक विद्वान आज भी विद्यमान हैं जो किसी व्यक्ति के संपूर्ण नाम तो क्या, नाम के केवल प्रथम अक्षर से, सिर्फ फर्स्ट अक्षर से उसकी छवि खोलकर सामने रख देते हैं और आपके नाम के प्रथम अक्षर से ही राशि बनती है। वैसे ही वैदिक ज्योतिष के अनुसार व्यक्ति का नामकरण शुभ मुहूर्त में हो, जिस नक्षत्र में व्यक्ति का जन्म हुआ उस नक्षत्र से प्रभावित अक्षर से व्यक्ति का नाम रखा जाए तो व्यक्ति जीवन में सदैव उन्नति करता है। व्यक्ति मशहूर होता है और यश की प्राप्ति करता है।
वैदिक ज्योतिष की तरह ank jyotish में भी व्यक्ति के नाम के अक्षर का महत्व बताया गया है। ank jyotish के अनुसार व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर भी व्यक्तित्व को प्रभावित कर देता है। नाम के पहले अक्षर से व्यक्ति के स्वभाव और गुणों का सहज अंदाजा लगाया जा सकता है। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले अक्षर की, यानी लेटर ए। ank jyotish में इसको दिया गया है क्रम एक। जिन व्यक्तियों के नाम का अंग्रेजी के लेटर ए से शुरू होता है, ऐसे लोग अपनी मेहनत और लगन से जीवन में सफलता और ऊंचाई में पहुंच जाते हैं। हालांकि इन्हें सफलता धीरे-धीरे मिलती है, इसलिए कई बार हतोत्साहित भी हो उठते हैं। इस अक्षर से नाम वाले व्यक्ति ऊर्जावान और दृढ़ इच्छा शक्ति वाले होते हैं। आमतौर पर यह किसी चीज़ की में जल्दी पहल नहीं करते, लेकिन अगर किसी लक्ष्य को पाने की ठान लें तो उसे हासिल करके ही दम लेते हैं। जिन व्यक्तियों का नाम ए लेटर से शुरू होता है वह परिस्थितियों के हिसाब से खुद को ढाल लेते हैं और मौके की नज़ाकत को समझते हुए फैसला लेते हैं। इनके स्वभाव में जिद, हट शामिल होता है, लेकिन अपने से जुड़े लोगों का ध्यान जरूर रखते हैं। रिश्तों के प्रति यह काफ़ी संजीदा होते हैं, इसलिए इनका दाम्पत्य जीवन सामान्य तौर पर सुखद होता है। ऐसे लोगों की एक विशेषता यह भी होती है कि दिल की बजाय दिमाग से अधिक काम लेते हैं। ank jyotish के अनुसार अंग्रेजी का दूसरा लेटर बी है और इसका अंक दो है। इस अंक के प्रतिनिधि दिशा उत्तर पूर्व यानी ईशान है, जिसे धन और समृद्धि की दिशा कहा जाता है। इस अक्षर से जिनका नाम शुरू होता है वह काफी मूडी होते हैं। इन्हें अपने ऊपर किसी प्रकार का दबाव पसंद नहीं आता। छोटी से छोटी बातों पर यह खुश हो जाते हैं और अचानक ही वही किसी बात पर नाराज भी हो जाते हैं। इनके दोस्तों का दायरा छोटा होता है, लेकिन जिनसे दोस्ती करते हैं उसे ईमानदारी पूर्वक दोस्ती निभाते हैं। और इस बात का भी ध्यान रखा जाए, चाहे इनका जो दोस्त का सर्कल है वो छोटा हो, पर इन्फ्लुएंशियल और पावरफुल पीपल से बना होता है। विपरीत लिंग के व्यक्ति के प्रति इनमें अधिक आकर्षण होता है, इसलिए इनका वैवाहिक जीवन आमतौर पर सुखद होता है। जिन लोगों का नाम बी लेटर से शुरू होता है, ऐसे लोग आमतौर पर प्रेम विवाह करते हैं। इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति मेहनती और किसी भी वजह से आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। प्रकृति के प्रति इनमें गहरा लगाव होता है। भावुकता भी इनमें खूब होती है। ज़रूरतमंदों की सहायता के लिए यह सदैव तैयार रहते हैं और सामाजिक कार्यों में भाग लेने में यह रुचि लेते हैं। आप जनरली ऐसे लोगों को पाएंगे जो इतने सोशली एक्टिव हैं, जो अपने से पहले दूसरों का सोचते हैं। वो कोई भी लेस फॉर्चुनेट जिसको हम बोल सकते हैं, उनके लिए हमेशा तैयार रहते हैं। चाहे आप सिग्नल पे किसी को देख लें तो रुपए देने की बजाय उनको बिस्किट देते हुए नजर आएंगे।
राह चलते हुए लोगों को देख करके या किसी मजदूर को देख करके, थका हारा हुआ देख करके उसको पानी की बोतल देंगे। ऐसे लोग बहुत ही अच्छे होते हैं। और अगर आपके पास में भी ऐसा कोई दोस्त है या व्यक्ति है जिसको कि आप जानते हैं जिसका नाम बी लेटर से शुरू हो, आप अपने आप को बहुत ही लकी पाएंगे। ank jyotish में सी अक्षर से जिन लोगों का नाम शुरू होता है उन्हें उत्साही और हमेशा प्रसन्न रहने वाला बताया गया है। ऐसे लोग कठिन समय में भी खुश रहते हैं और अपने आसपास सकारात्मक ऊर्जा यानी पॉजिटिव एनर्जी बनाए रखते हैं, क्योंकि ये अपने आसपास के लोगों को भी खुश रखने की कला जानते हैं। अंग्रेजी के सी लेटर यानी अंक तीन के प्रभाव में होता है। इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति को आर्थिक समस्याओं का समाधान कम करना पड़ता है। कहीं ना कहीं से धन का इंतजाम हो ही जाता है, इसलिए इनका कोई भी काम धन की कमी से कभी नहीं रुक सकता। और जिनका नाम अंग्रेजी के सी लेटर से शुरू होता है उनकी वाणी और व्यक्तित्व प्रभावशाली होता है। ऐसे लोगों को अगर आप जनरली देखें तो आप पब्लिक स्पीकिंग के लिए देख सकते हैं, एक मोटिवेशनल स्पीकर या एक पब्लिक personality की तरफ देख सकते हैं या डिबेटेबल personality के लिए देख सकते हैं। जिन बच्चों का नाम सी से शुरू होता है आप ज़रूर ये ध्यान रखिएगा, पहले तो वो क्विक आंसर देने में बहुत अच्छे होते हैं जिनको हम हाजिर जवाब बोलते हैं। और दूसरा, स्कूल में कभी भी डिबेटेबल क्वेश्चंस हो या डिबेट हो, और चाहे डीपीएस जैसे स्कूल्स के अंदर आज की तारीख में एमयूएन करके एक चीज़ चल रही है जहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय स्कूलों से और भारत के अलग-अलग स्कूलों से बच्चे आकर के डिबेट करते हैं। ऐसी जगहों पे आप सबसे ज़्यादा अगर किसी को जानते हैं जो कि अच्छा परफॉर्म करेगा वो सी लेटर के अक्षर से हो सकते हैं। यह स्पष्टवादी होते हैं, जो कहना होता है वो सामने वाले के मुंह पर कह भागते हैं। इस कारण कभी-कभी अनजाने में ही अपने मित्रों को नाराज़ कर देते हैं। इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं और ज़रूरत के समय आगे बढ़कर लोगों की सहायता करते हैं। यह भावुक होने के साथ ही व्यवहारिक भी होते हैं। अपने व्यवहार के कारण कार्यक्षेत्र में यह सभी के प्रिय बनकर रहते हैं। ऐसे लोग प्यार मोहब्बत में खास यकीन रखते हैं और ज़िंदगी के हर पल का लुत्फ उठाने की कोशिश ज़रूर करते हैं। जिन लोगों के नाम का पहला लेटर डी से शुरू होता है, यह व्यक्ति काफ़ी हद तक प्रभावित करता है। ank jyotish के अनुसार नाम के पहले लेटर से किसी भी व्यक्ति के गुण दोषों को जाना जा सकता है। ank jyotish के मुताबिक अंग्रेजी का चौथा लेटर यानी डी अंक चार होता है। यह अक्षर राहु के प्रभाव में होता है, जबकि इसका प्रतिनिधि राशि सिंह है। डी लेटर से जिन व्यक्तियों का नाम शुरू होता है वह धुन के पक्के होते हैं और जिद्दी होते हैं। एक बार किसी चीज़ को ठान लेते हैं तो बस उसके पीछे लगे रहते हैं। कोई जिद पकड़ लेते हैं तो वही करने की ठान लेते हैं। ये एक बार जिस चीज़ को पाने के लिए सोच लेते हैं उसे हासिल किए बिना इन्हें चैन नहीं मिलता। इन्हें हारना भी पसंद नहीं है और अपनी मेहनत और लगन से जीवन में यह सफलता प्राप्त करते हैं।
हावेवर, शुरुआती दौर में इन्हें भले ही आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़े, लेकिन धीरे-धीरे प्रगति की ओर बढ़ते रहते हैं। इनके पास ज्ञान का भंडार होता है। मित्रों एवं संपर्क में रहने वालों को हमेशा इनसे कुछ ना कुछ सीखने का मौका ज़रूर मिलता है। इस नामाक्षर वाले व्यक्ति जीवन की धारा में बहने की बजाय कुछ अलग करने की चाह रखते हैं। नवीनता इन्हें पसंद होता है। इनके ज़िद्दी स्वभाव के बावजूद लोग इन्हें पसंद करते हैं और क्योंकि यह लोगों की बातों को सुनते हैं और होशियारी से अपनी बात रखते हैं। व्यक्तिगत जीवन में यह प्रेम और रिश्तों को काफ़ी महत्व देते हैं। ये तो हुए हमारे लिए वो लोग जिनका कि नाम डी से शुरू होता है। अब अगर बात की जाए उन लोगों की जिनका नाम ई से शुरू होता है, तो जिन लोगों का नाम का पहला लेटर ई हो वह बड़े ही बातूनी होते हैं और किसी चीज़ के प्रति गंभीरता की इनमें कमी होती है। हैप्पी गो लकी काइंड बोलें या तो फिर केयरलेस बोला जाए, दोनों ही इनके ऊपर काफ़ी हद तक सूट करते हैं। वायव्य दिशा की अस्थिरता प्रदान करने वाली दिशा माना गया है। ank jyotish के अनुसार ई नाम वाले व्यक्ति किसी भी लंबे समय तक जुड़े नहीं रह सकते। बुध के प्रभाव के कारण आमतौर पर यह सुंदर और हष्ट पुष्ट होते हैं। सजने संवरने का इन्हें विशेष शौक भी होता है। ई लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह सौंदर्य प्रेमी होते हैं। खूबसूरत और स्टाइलिश दिखने वाले लोगों से मित्रता करना इन्हें पसंद होता है। नॉर्मली अगर आप इनका फ्रेंड सर्कल देखें या तो फिर हॉट एंड पॉपुलर लोग जो होते हैं स्कूल में, कॉलेजेस में, उनके दोस्त पाओगे, या कोई भी बड़े बिजनेसमैन हुए या तो फिर उनके सर्कल में हुए या सेलिब्रिटीज़ हुए, उनके सर्कल्स में आप इन्हें बहुत ज़्यादा ईजिली पाएंगे। इन्हें बहुत ही जल्दी किसी से प्यार भी हो जाता है और उतनी ही जल्दी कोई नया प्रेमी मिलने पर पिछले प्रेमी को भूल भी जाते हैं। ऐसे लोग जहाँ भी होते हैं अपनी चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से रखना पसंद करते हैं। इनके लिए ये भी कहा जा सकता है, पार्टी और मौज मस्ती का कोई भी अवसर यह चूकते नहीं है। हर पार्टी की जान भी यही होते हैं। बातूनी होने की वजह से यह कई बार अनावश्यक ही विवादों में फंस भी जाते हैं और किताबें पढ़ना, संगीत एवं दूसरी कलाओं में इनका विशेष रुचि होती है। आर्थिक स्थिति कुल मिलाकर अच्छी रहती है, किसी चीज़ का अभाव नहीं होता इनकी ज़िंदगी में, लेकिन बहुत अधिक जमा पूंजी भी नहीं रखते। जो हाथ में आज आया है वो कल खर्च कर बैठते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं लेटर एफ की। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी विनती करूंगा। जो भी मैं लेटर आपको देने वाला हूं, जिस लेटर के बारे में मैं बताने वाला हूं, उससे पहले आप अपने खुद के सर्कल में, अपने क्लोज सर्कल में, अपने रिलेटिव्स में किसी को नाम को देखिए, उस इंसान के पहला लेटर जो है नाम का वो निकालिए। आपको उनमें क्या खूबियाँ पसंद आती है वो लिखिए और क्या ऐसी चीज़ है जो कि आपको उनके अंदर ऑफ करती है।
हर इंसान की एक अलग वाइब होती है, एक ऑरा होती है। उस ऑरा जो अच्छी पॉजिटिव ऑरा होगी वो आपका बहुत ही अच्छा क्लोज फ्रेंड बन सकता है। और कई लोगों के अंदर थोड़ी सी कुछ कमी होती है, कोई छोटी सी बुरी चीज़ होती है, कोई बुरी आदत होती है जो कि आपको उनका मित्र बनने से रोक लेती है। तो सबसे पहले जब हम बात कर रहे हैं एफ अक्षर वालों की, तो यह बड़े ही खुश मिजाज के लोग होते हैं। ऐसे लोग अंदर से भले ही तकलीफ में हों, लेकिन लोगों को सामने अपने दुख को जाहिर कभी नहीं होने देते। इनकी एक खूबी यह भी होती है कि ज़रूरत के समय आगे बढ़कर लोगों की मदद करते हैं, जिससे इन्हें लोगों का प्यार और स्नेह प्राप्त होता है। इनकी इस खूबी का राज यह है कि इस अक्षर के व्यक्ति शुक्र से प्रभावित होते हैं। इनका मिजाज तेज होता है, बोले तो एक एक्सप्लोडिंग personality होती है। ank jyotish के अनुसार इस नामाक्षर के व्यक्ति रोमांटिक होते हैं। यह अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ को अलग-अलग लेकर ज़रूर चलते हैं। इसका एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा उदाहरण अगर दूं तो एक पिता और पुत्र एक ही ऑफिस में है, एक ही बिजनेस, सेम बिजनेस में है। आप मान लीजिए दोनों एंटरप्रेन्योर्स हैं, दोनों की थिंकिंग अलग होगी। हर इंसान की थिंकिंग अलग होती है, किसी इंसान की दूसरे इंसान के साथ में 110% थिंकिंग कभी नहीं मिल सकती। जब ऐसा होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि नोक-झोंक होगी। पर ये नोक-झोंक जो एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर बिजनेस में होगी एक पिता और पुत्र के बीच में, एफ लेटर वाले जो लोग हैं वो इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझते हैं कि वो नोक-झोंक ऑफिस की है और ऑफिस में ही अंत होनी चाहिए। उस नोक-झोंक को या उस लड़ाई को, उस झगड़े को, छोटे से वाद विवाद को घर में कभी लेके नहीं आते। घर में जैसे ही आते हैं पिता और पुत्र दोनों मिलके उनसे ज़्यादा अच्छे कोई आपको मित्र नहीं नज़र आएंगे। एक दूसरे से हंसी मजाक करना, एक दूसरे से बातें करना, पूरे फैमिली के साथ में बैठना, ये आप ज़रूर पाएंगे उनके साथ। एक प्रॉपर फैमिली मैन जिसको बोला जाता है वो हैं एफ लेटर के लोग। इससे तनाव को अपने ऊपर कभी हावी नहीं होने देते और ज़िंदगी में हर पल का मज़ा लेने की कोशिश ज़रूर करते हैं। इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह रचनात्मक सोच रखने वाले होते हैं। दैट इज़ क्रिएटिव. उनकी जो थिंकिंग है वो बहुत क्रिएटिव है। एक नॉर्मल सी चीज़ को अगर आप उन्हें देंगे तो उसको कैसे डिज़ाइन करना है, उसके अंदर क्या अच्छी चीज़ें और हो सकती थी, वो ज़रूर सोचेंगे। क्रिएटिव से न ही सिर्फ हम इंजीनियरिंग के ऊपर बोल सकते हैं, पोएट्री हुई, राइटिंग हुई, फिल्म इंडस्ट्री हुई, कहीं पे भी वो आ सकते हैं। इन लोगों पर माँ सरस्वती के साथ ही देवी लक्ष्मी की भी कृपा रहती है। ऐसे व्यक्ति का प्रोफेशन लेखन अथवा रचनात्मक क्षेत्रों में नहीं होने पर भी इन विषयों से जुड़े अवश्य रहते हैं। यह जिस चीज़ को पाने की हसरत करते हैं उसे जानने के लिए आत्मविश्वास के साथ प्रयास ज़रूर करते हैं। अपने प्रयास में इन्हें सफलता भी मिलती है। भाग्य का सहयोग समय-समय पर मिलता रहता है।
अब हम बात करने जा रहे हैं उन लोगों की जिनका नाम जी से शुरू होता है। बहुत ही अच्छा उदाहरण होगा इसका एक नाम गौतम, गौरव, गरिमा। इन सब नामों को आप सोचिए, आप ज़रूर इनमें से कुछ नाम अपने आसपास में पाएंगे। आपका कोई ना कोई दोस्त, रिलेटिव इन नाम से ज़रूर होगा। तो जिन लोगों का नाम अंग्रेजी के जी लेटर से शुरू होता है वह भी गंगा की तरह सर तरफ साफ और पवित्र मन वाले होते हैं। ank jyotish के अनुसार ऐसे व्यक्ति जीवन में निरंतर आगे बढ़ने की कोशिश करते रहेंगे। अपनी गलतियों से दुखी होकर बैठने की बजाय उनसे सीख लेकर जीवन के बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। ऐसे व्यक्ति धर्म, कर्म और दर्शन शास्त्र में गहरी आस्था रखते हैं। यह अपने मन में कुछ भी छुपाकर कभी नहीं रखते। जो दिल में होता है वह बता देते हैं। इनके सीधेपन का कई बार लोग गलत फायदा भी उठाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपने व्यक्तिगत जीवन में संतुष्ट रहते हैं और जो कि लोगों से जान पहचान बढ़ाने की प्रवृत्ति नहीं होती है, इसलिए दोस्तों की दायरा छोटा ही रखते हैं। यह किसी से बैर विरोध नहीं रखते, लेकिन जब कोई इन्हें अधिक परेशान करता है तो उग्र हो बैठते हैं। विपरीत परिस्थितियों में घबराने की बजाय समस्याओं से लड़ने की कला जानते हैं, इसलिए भले ही देर से मिलिए लेकिन अपनी मंजिल पाकर रहते हैं। आप ज़रूर इसमें से पाएंगे जो लोगों का नाम जी लेटर से शुरू होता है, आपके क्लोज फ्रेंड ग्रुप में जो होंगे, आप ये जो अभी मैंने आपको बताया उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स, आप इसको उन पे सटीक पाएंगे। मैं बोलता हूँ हंड्रेड परसेंट उन पे एग्जैक्ट ये चीज़ बैठती है। मन के पवित्र होंगे, हमेशा अपनी लाइफ में सक्सेस पाते हैं, फ्रेंड सर्कल छोटा होगा और जो उनके फ्रेंड सर्कल में है उनको बहुत ही अच्छे से ये बिहेव करते हैं और उनका ध्यान रखते हैं। पारिवारिक दृष्टि से अगर इन लोगों को देखा जाए तो इनका जीवन सुखद रहेगा। इनकी सोच पारंपरिक होती है, विवाह से पहले के प्यार मोहब्बत की बातों में यकीन नहीं रखते, इसलिए आमतौर पर अरेंज मैरिज करते हैं। दाम्पत्य जीवन की जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने की कोशिश भी अवश्य करते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका की नाम एच लेटर से शुरू होता है। ये बहुत ही महत्वाकांक्षी होते हैं। ऐसे व्यक्ति किसी न किसी तरह से अपने लक्ष्य को पाने की कोशिश ज़रूर करते हैं। व्यक्तिगत रूप से यह साफ कोमल हृदय के व्यक्ति होते हैं। संकोची और संवेदनशील होने के कारण जल्दी किसी से घुलते मिलते भी नहीं हैं। जिनसे प्यार करते हैं उन्हें प्यार का इजहार करने में भी यह काफ़ी हिचकिचाते हैं।
पर यह ज़रूर याद रखिए, इनका दाम्पत्य जीवन सुखद रहता है। यह अपने जीवन साथी का पूरा ख्याल रखते हैं। इस अक्षर के नाम वाले व्यक्ति संगीत और दूसरी ऐसी ही क्रिएटिव फील्ड्स के अंदर विशेष रुचि होती है। ऑपोजिट सेक्स के प्रति ये अट्रैक्टिव होते हैं। अपने ऊपर किसी प्रकार का दबाव ये पसंद नहीं करते। मतभेद होने पर भी यह किसी से पूरी तरह टूटते नहीं हैं। इनकी बुद्धि प्रखर होती है। दूसरों की बातों के भले ही सुन लिए, लेकिन करते वही हैं जो इनकी अपनी बुद्धि कहती है। चतुराई पूर्ण बातों से इन्हें अपना काम निकालना खूब आता है। आर्थिक मामलों में यह भाग्यशाली होते हैं। अपनी योग्यता से खूब कमाते हैं, लेकिन खर्च के मामले में बड़े ही चतुर होते हैं। अपने ऊपर खर्च में कमी कभी नहीं करते, लेकिन दूसरों पर खर्च करने के हाथ सख्त रहता है। राजनीति प्रबंध, प्रशासनिक योग्यता इनमें खूब होती है। आइए अब बात करते हैं उन व्यक्तियों की जिनका कि लेटर आई से नाम शुरू होता है। ये अंग्रेजी का नौवां लेटर है। जिन व्यक्तियों का नाम आई लेटर से शुरू होगा वो व्यक्ति सूर्य के प्रभाव में होते हैं। ऐसे व्यक्ति मेहनती और लग्नशील होते हैं। इनमें अपने दम पर आगे बढ़ने का हौसला होता है, चुनौतियों का सामना साहसपूर्वक करते हैं। नेतृत्व करना यानी मैनेजमेंट और सुपरविजन करने की क्षमता इनमें बहुत होती है। यह जहां भी होते हैं लोगों पर अपना इंप्रेशन बनाए रखने की कोशिश ज़रूर करते हैं। इनके व्यक्तित्व का एक बड़ा गुण यह होता है कि अपरिचित व्यक्ति को भी मित्र बनाते हैं, इन्हें देर नहीं लगती। ये अपने लक्ष्य के प्रति सजग और सचेष्ट रहते हैं, इसलिए दिशा निर्धारित करके आगे बढ़ने में हमेशा सफल होते हैं। इस नाम के व्यक्ति शोहरत, कामयाबी, प्रभुत्व की बड़ी ललक होती है। इन चीज़ों में बाधा आने पर चींच उठते हैं। जिन लोगों के नाम का पहला लेटर आई होता है वह धन कमाने के तरीके अच्छी तरह से जानते हैं। पैसा जितना कमाते हैं वैसे ही खुलकर खर्च भी कर बैठते हैं। शानो शौकत में जीना इन्हें पसंद आता है। सुंदरता इन्हें आकर्षित करती है और खुद भी सुंदर दिखने की कोशिश अवश्य करते हैं। जहां इन्हें प्यार और अपनापन मिलता है वहां आप पाएंगे इस तरीके के लोग नारियल की तरह दिखते हैं। बाहर से एकदम कठोर होते हैं, पर जहां पे इनको कोई ऐसा मिल जाता है व्यक्ति जो अपना अपनापन दे, तो वहां ये बहुत ही भावुक हो उठते हैं और सॉफ्ट personality बन जाते हैं। ये खुद का नुकसान भी कर बैठते हैं अगर ऐसा कभी इनको मिलता है तो। अब बात करते हैं उन व्यक्तियों की जिनका की लेटर जे से नाम शुरू होता है। यह व्यक्तिगत तौर पर ईमानदार और वफादार होते हैं, लेकिन अपने फायदे के साथ कभी समझौता नहीं करते।
ank jyotish के अनुसार इस लेटर का नामांक एक बनता है, जिससे इन पर सूर्य का प्रभाव रहता है। ऐसे लोग जिंदगी के हर पल का मजा लेने की कोशिश अवश्य करते हैं, लेकिन स्वास्थ्य में अक्सर उतार चढ़ाव बना रहने के कारण खुशियों में ब्रेक लगता रहता है। जिस तरह जे लेटर हुक की तरह मुड़ा होता है, उसी तरह इस लेटर के नाम वाले भी सीधे रास्ते काम नहीं बनने पर टेढ़ा रास्ता अपनाते हैं। यह जहां भी होते हैं वहां अपना महत्व और अपने गुणों को बताना नहीं भूलते। इनसे काम लग जाए तो काम करवा देंगे, लेकिन काम करने से पहले नखरे बहुत दिखाते हैं। सामान्य तौर पर इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति का अधिक आर्थिक स्थिति अच्छी होती है। पैसे की कमी के कारण इनका काम कभी नहीं रुकता। देर सवेर अपने लक्ष्य को पाने में सफल जरूर होते हैं। इनका स्वभाव रोमांटिक होता है। ऑपोजिट सेक्स के लोगों से इनकी खूब बनती है। प्रेम विवाह में इनका अधिक यकीन होता है। जिनका प्रेम विवाह नहीं होता है उनका भी कोई ना कोई अफेयर जरूर होता है। विवाह के बाद अपने जीवन साथी पर हमेशा याद रखिएगा, पर कितना भी कुछ भी हो, विवाह के बाद अपने जीवन साथी के प्रति ये समर्पित रहते हैं। जीवन साथी को हर सुख सुविधा और खुशियां देने की कोशिश करते हैं। इनकी तरक्की और लोकप्रियता के कारण विरोधियों में जमात भी अच्छी होती है। इसलिए लेटर के नाम वाले को संयम, सावधानी हमेशा ध्यान रखनी चाहिए। अब बात हम करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका की लेटर के से नाम शुरू होता है। अगर आपके नाम का भी पहला लेटर के है तो आप सौंदर्य प्रेमी होंगे, सजने संवरने का आपको शौक होगा। अपने विचारों को लेकर आप उलझन में रहते होंगे। कोई महत्वपूर्ण फैसला लेते समय आप कई पहलुओं पर सोच विचार करते होंगे। आप सोचते होंगे क्या आप जो डिसीजन ले रहे हैं वो सही है या नहीं है। आप ये सोचते होंगे जो आप आगे जाकर के कॉन्सिक्वेंसेस कहीं गलत तो नहीं हो पाएंगे। आप बहुत सारी चीज़ों को on the very small point बहुत ज़्यादा गहरा अध्ययन कर बैठते हैं। आपका यह गुण अंक दो के कारण होता है। आपके लिए लकी कलर्स ऑरेंज, वाइट और ग्रीन है। ank jyotish के अनुसार इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह साहसी होते हैं। लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने की कला इनमें खूब होती है। इनके अंदर दिखावा करने की भी प्रवृत्ति होती है। इसके लिए धन खर्च करने से भी कभी नहीं हिचकिचाते। वैसे इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है क्योंकि इनके जीवन का एक बड़ा लक्ष्य धन होता है। अपने फायदे के लिए के लेटर वाले व्यक्ति किसी भी हद तक जा सकते हैं। इनके व्यक्तित्व की एक बड़ी कमी यह होती है कि आगे पीछे सोचे बिना किसी को कुछ भी कह देते हैं। एक तरीके से बोला जाए तो मुंहफट जिसको हम बोलते हैं वो क्वालिटी होती है। इनके इस व्यवहार के कारण दाम्पत्य जीवन में कई बार कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है।
इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है उन्हें समुद्र, नदी, तालाब और गहरे पानी से हमेशा सावधान रहना चाहिए। दोस्ती सोच समझकर करनी चाहिए, वरना चापलूस मित्रों के कारण नुकसान उठाना पड़ सकता है। प्रेम संबंध के मामले में फूंक फूंक कर कदम बढ़ाना इनको अवश्य है। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका की नाम एल अक्षर से शुरू होता है। इस तरीके के लोग इंट्रोवर्ट होते हैं। अब ये एक बहुत बड़ी धारणा लोगों ने बना रखी है, जो इंट्रोवर्ट होगा वो शाई नेचर का होगा, उसको बाहर जाना पसंद नहीं आता होगा, पार्टी करना, लोगों में घुल मिलना इसको पसंद नहीं होगा, इसको अकेला रहना ज़्यादा अच्छा लगता होगा। ये सारी धारणाएं जो बनाई रखी है इंट्रोवर्ट्स के लिए, ये एक बहुत ही गलत धारणा है। एक इंट्रोवर्ट वो आदमी है या वो इंसान है जो अपने पर्सनल टाइम को ज़्यादा वैल्यू करता है, अपने प्राइवेट टाइम को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है। जो प्राइवेट टाइम है वो उसके खुद के डेवलपमेंट के लिए है, जिसको कि वो सैक्रिफाइस नहीं करना चाहता किसी भी और व्यक्ति या चीज़ के लिए। इस तरीके के इंसान जिनको हम इंट्रोवर्ट मानते हैं, ये इंट्रोवर्ट तब तक ही है जब तक ये किसी से घुल मिलते नहीं हैं। अगर कोई इनको इतना अच्छा दोस्त मिल जाए तो आप पाएंगे ये बहुत ही फन लविंग और आउटगोइंग इंसान में कन्वर्ट होते हैं, पर ये सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ में होते हैं जिनको कि अपना दोस्त मानते हैं या जो इनके उतने करीब हैं। बाहरी लोगों के लिए ये तभी इंट्रोवर्ट और शाई ही कहलाते रहेंगे। इनमें संघर्ष करने की क्षमता अधिक होती है। ank jyotish के अनुसार यह लेटर अंक 3 के प्रभाव में होता है। आमतौर पर इस लेटर के व्यक्ति का रूप रंग सुंदर होता है। ज्ञान, बुद्धि और धन तीनों ही इनके पास होते हैं। पढ़ने लिखने के अलावा इनकी रुचि रोमांस में होती है। अक्सर ये दिमाग की बजाय दिल से फैसला लेते हैं। इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति कल्पनाशील और जीवन की छोटी से छोटी चीज़ों में खुशियां ढूंढते हैं। इनकी व्यक्ति एक बड़ी कमी है जो कि है क्रोध। तुरंत हावी हो जाता है, हालांकि यह अधिक समय तक नहीं रहता। अपनी भावनाओं पर जल्दी काबू पा लेते हैं एल अक्षर वाले लोग। वाद विवाद में इनके तर्क प्रतिद्वंदियों के लिए अकाट्य होते हैं ये लोग। इनकी वाणी और लेखन प्रभावशाली होती है। इनका बचपन सामान्य रहता है। युवावस्था में इन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है, लेकिन प्रौढ़ अवस्था सुखमय होती है। इनके अंदर नेतृत्व करने की योग्यता होती है और इनकी आजीविका का साधन शिक्षाएं, सिद्ध, धार्मिक क्षेत्र, लेखन, राजनीति, समाज सेवा या प्रशासनिक अथवा रक्षा सेवा होती है। अब हम बात करने जा रहे हैं इंग्लिश के थर्टीन्थ लेटर पे, जो कि एम है। ank jyotish के अनुसार जिन लोगों का नाम पहला अक्षर एम होता है यह अंक 4 के प्रभाव में होते हैं। जिस प्रकार एम लेटर में बीच में गहराई होती है, उसी प्रकार ऐसे व्यक्ति अंतर्मुखी यानी इंट्रोवर्ट और गंभीर सीरियस होते हैं। इनके मन में कब क्या चल रहा होता है यह समझना कठिन होता है।
यह किसी विषय पर अधिक सोच विचार करते हैं और थोड़ी संकोची होते हैं। इनका मन साफ होता है, जल्दी किसी से उलझते नहीं है, लेकिन कोई नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो पूरी ताकत और क्षमता से विरोधी को दबाने में और उसको तबाह करने में सफल होते हैं। इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह भावुक होते हैं, इमोशनल। इमोशनली अगर इनको कोई ठेस पहुंचाए तो जो मैंने ऊपर आपको बात बताई है वो अवश्य ही सही होती है। इनका दिल कौन सी बात कब लग जाए यह समझना मुश्किल होता है। इनके जीवन में प्रेम बहुत ही मायने रखता है। जिनसे इनका एक बार नाता जुड़ जाता है उनसे रिश्ता बनाए रखने की आखिरी दम तक ये कोशिश करते हैं। आमतौर पर इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वो जीवन के प्रति फिलोसॉफिकल व्यू रखते हैं। दिन रात पैसा जमा करने की कोशिश करने की बजाय जिस तरह धन कमाते हैं उसी तरह खुले हाथ धन खर्च भी कर बैठते हैं। इनके अंदर एक बड़ी कमजोरी होती है, जिद। एक बार जिस बात को पकड़ लेते हैं उसे हर हाल में पूरा करना चाहते ही हैं। कई बार इस कारण नुकसान भी उठाना पड़ता है जो इनके लिए चलता है। अपनी आलोचना इन्हें पसंद नहीं होती। पुराने विचारधाराओं पर चलने की बजाय नवीन धारणाएं, नई धारणाएं को स्थित करना, स्थापित करना इनके व्यक्तित्व का एक विशेष गुण है। इन व्यक्तियों के लिए एक नॉर्मल सी, बहुत नॉर्मल सी और स्टैंडर्ड स्ट्रेट बात है, जो धारणाएं पुराने टाइम से चली आ रही है, काफ़ी ओल्ड एज रिचुअल्स हैं या तो फिर हम बोले थिंकिंग है, जो आज की जनरेशन के लिए और आज के टाइम के लिए सूटेबल नहीं बैठती। जिस तरीके से टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी उसी तरीके से सोसाइटी भी आगे बढ़ी है। अगर इनकी धारणा के हिसाब से देखा जाए, वो जो रिचुअल्स हैं या वो जो थिंकिंग है, अगर वो आज की डेट में सही नहीं बैठती तो ये उसको हटाकर फेंक देना चाहते हैं और उसमें सफल भी होते हैं और अपने क्लोज सर्कल के अंदर ये अपने आप को स्थापित और सही साबित भी करते हैं। अगर ऐसी कोई भी गलत चीज़ है जिसको फॉलो किया जा रहा है, उसे छोड़ करके एक नई और ज़्यादा बेहतर चीज़ को, उस पर्टिकुलर थिंकिंग को या उस पर्टिकुलर रिचुअल को अब से मनाया जाए। अब हम बात करने जा रहे हैं फोर्टीन्थ लेटर यानी कि एन की। ank jyotish के अनुसार इस लेटर बुध से प्रभावित होता है। जिनके नाम का पहला लेटर एन होता है वह अपनी धुन में मस्त रहते हैं। दूसरे इनके बारे में क्या सोचते हैं इस बात की यह अधिक फिक्र नहीं करते। जिस प्रकार इन लेटर घुमावदार दिखता है उसी प्रकार के इस नाम वाले व्यक्ति के जीवन में समय-समय पर उतार चढ़ाव आता रहता है। इनमें एक बड़ी खूबी होती है कि अनजान व्यक्ति से भी तुरंत घुल मिल जाते हैं और दोस्ती कर लेते हैं। दोस्ती लंबे समय तक निभाने का प्रयास भी ज़रूर करते हैं। इनमें साहस खूब होता है, बिना उफ किए कठिनाइयों को डट कर सामना कर बैठते हैं। अपना काम निकालने के लिए यह हर मुमकिन कोशिश भी करते हैं। जीवन में कई बार व्यस्तता के कारण, बिजीनेस के कारण इन पर भारी पड़ने लगती है जीवन की प्रॉब्लम्स। जब क्रोध आता है तब उग्र हो बैठते हैं, लेकिन दूध की तरह, दूध के उबाल की तरह जितना जल्दी क्रोध आता है उतनी जल्दी शांत भी हो जाता है।
इस लेटर के व्यक्ति पहली नज़र में प्यार पर यकीन नहीं करते। ये वही रिश्ता जोड़ते हैं जहां इनका फायदा होता है। इनके अंदर दिखावे की प्रवृत्ति यानी शो ऑफ की भी प्रवृत्ति होती है। अब हम बात करते हैं लेटर ओ के बारे में। जिन व्यक्तियों का नाम अंग्रेजी के ओ अक्षर से शुरू होता है, ये लोग सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। सेंटर ऑफ अट्रैक्शन जिनको बोला जाता है, कहीं पे भी जाएं तो सबसे पहले अटेंशन इनको मिलना चाहिए, ये उनमें से एक होते हैं। इन्हें साहस और दिलेरी का प्रतिनिधि कहा जा सकता है। जीवन में उतार चढ़ाव आने के बावजूद भी ऐसे व्यक्ति न तो साहस छोड़ते हैं और न हिम्मत हारते हैं। एक बार नीचे गिरने पर भी साहस और हिम्मत से ऊपर उठने का प्रयत्न करते रहते हैं और उसमें सफल भी होते हैं। एक पर्टिकुलर मूवी है इंग्लिश भाषा की, अगर आप सबने अगर ये शायद आपने बहुत अच्छे सुना होगा dialogue, it's not important how hard you are hit, it's more important how hard you are hit and you get back up. ये जो पर्टिकुलर डायलॉग है या ये जो पर्टिकुलर सेंटेंस है, ये इन लोगों के ऊपर यानी कि जिन लोगों का नाम ओ से शुरू होता है उन पर सटीक बैठती है। इनके मित्र भी बहुत होते हैं पर शत्रु भी कम नहीं होते। जो व्यक्ति इनके मित्र रह चुके होते हैं उनमें से ही प्राय बहुत से इन्हें धोखा देने का प्रयत्न ज़रूर करते हैं। ऐसे व्यक्ति सदा साफ सुथरे रहते हैं, अव्यवस्था यानी अनऑर्गेनाइज्ड और गंदगी उन्हें पसंद नहीं होती। संकुचित विचारों का लबादा उन पर टिक नहीं पाता, अर्थात संकुचित विचार उन्हें पसंद नहीं आते। फिर चाहे वह चमक क्षण भर की हो क्यों ना हो, परंतु उनकी इच्छा यही रहती है कि वह चमक दूसरों को एक बार चकाचौंध कर दे। उनमें महत्वाकांक्षाएं बहुत होती है और वे उन्हें जल्दी पूरा करने का भी चाह रखते हैं। ऊंचा उठने की उन्हें बहुत होती है। उनके जीवन का अंतिम भाग अपेक्षाकृत कम जल्दबाजी से भरा होता है तथा सुखी और संपन्न होता है। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका की नाम पी लेटर से शुरू होता है। जिन व्यक्तियों के नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी वर्णमाला का पी लेटर हो, उनके अंतर्मन में भयंकर दुख व हाहाकार होता है, पर बर्दाश्त के बाहर कष्ट होने पर भी वे ऊपर से शांत बने रहते हैं, कभी चिंता करते हुए नहीं जाते। आप इनको कभी चिंता करते हुए नहीं देख पाएंगे। आपको लगेगा कि ये इजी फ्लो में चल रहे हैं, जिस तरफ ज़िंदगी ले जा रही है उसी तरफ जा रहे हैं, पर अंदर इनके मन में क्या तूफान उठा हुआ है वो कोई बाहर नहीं देख सकता। अपने कष्ट और रहस्यों को छिपाते हुए वे दूसरों के सुख दुख में भाग लेना नहीं भूलते। उनके मन में किसी के प्रति गंदे विचार भी नहीं होते, साथ ही किसी के निंदा भी सुनना पसंद नहीं करते। भीतर से साफ और बाहर से मधुर एवं मिलनसार होने का इनको व्यक्तित्व को विशिष्टता होती है। अनेक कठिनाइयां झेलने पर भी लोग इन्हें मुंह लटकाए नहीं देखते।
इनके चेहरे पर दुख, दर्द और चिंता, खिन्नता की रेखाएं दिखने में नहीं आती। स्वयं कष्ट और हानि सहकर भी ऐसे व्यक्ति अपने मित्रों को सहायता करने और उन्हें सहयोग देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, तत्पर रहते हैं। इन्हें सदा शांत वातावरण पसंद होता है। कोलाहल से भरे वातावरण में भी ये अपने को ऐसा बना लेते हैं मानो किसी अज्ञात स्थान पर रह रहे हों। इन्हें समाज का, का श्रेष्ठ मानव भी कहा जा सकता है। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका कि नाम क्यू लेटर से शुरू होता है। अक्षर से आरंभ होता है क्यू, उनका जीवन काफी व्यवस्थित होता है। उनके जीवन सिद्धांत और लक्ष्य भी निश्चित और निर्धारित होते हैं। इसका तात्पर्य यह है कि उनके विचार और सिद्धांत अटल और अड़िग होते हैं। उनका जीवन क्रम सुव्यवस्थित होता है और उसमें उतावलापन नहीं होता। वेल प्लान्ड और वेल पेस्ड लाइफ चलते हैं ये लोग। अपनी व्यवस्था से किसी दूसरे का हस्तक्षेप इन्हें पसंद नहीं होता। इससे व्यक्ति श्रेष्ठ प्रशासक सिद्ध होते हैं, परंतु इनमें अभिमान भी बहुत होता है। अपने उत्तरदायित्व को भी वे अच्छी तरह निभाते हैं। जीवन की व्यवस्था और सिद्धांत ही ऐसे व्यक्तियों को विशेष कहा जा सकता है। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका कि नाम आर लेटर से शुरू होता है। <clears throat> यह लोग उदार और परोपकारी होते हैं। ज़रूरत के समय लोगों की मदद करने में यह आगे रहते हैं। इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है उनके कुछ भी सीखने और नई चीज़ों को जानने की तेज चाहत होती है। संगीत का इन पर विशेष प्रभाव होता है। जिन लोगों को इस नाम, इस लेटर से शुरू होता है वह शांतिप्रिय होते हैं, पीसफुल नेचर के होते हैं। वाद विवाद झगड़े से जहां तक हो सकता है दूर रहने की कोशिश करते हैं। परिजनों के प्रति इनमें विशेष स्नेह होता है और इनका पूरा ध्यान रखते हैं। ऐसे लोगों के साथ साझेदारी में कार्य करना यानी पार्टनरशिप में काम करना बहुत ही अच्छा और शुभ माना जाता है। अगर आपका भी कोई पार्टनरशिप में आप बिजनेस स्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, एक बार पहले आप सोच लीजिएगा, समझ लीजिएगा, एक पर्टिकुलर एक्सपर्ट को दिखा दीजिए ताकि वो आपको बता सके ज्योतिष के मामले में अगर हम देखें तो ये आपके पार्टनर बनने लायक हैं या नहीं है। पर साधारण तौर पर देखा जाए तो जिन लोगों का नाम आर से शुरू होता है वो काफ़ी हद तक सही ही माने जाते हैं। दर्शन एवं लेखन में इनकी रुचि होती है और इन क्षेत्रों में जुड़े लोगों से दोस्त रखना पसंद करते हैं। सांसारिक चीज़ों में इनकी रुचि कम होती है। जीवन साथी रोमांटिक होने पर वैवाहिक जीवन में तालमेल बना रहता है, अन्यथा नोकझोंक होती रहती है। 30 से 45 वर्ष, that is 30 to 45 as तक का जीवन इनका अधिक सुखद और खुशहाल होता है।
अब हम बात करने जा रहे हैं नाइनटीन्थ लेटर, इंग्लिश Alphabets के अंदर नाइनटीन्थ लेटर यानी कि एस की। इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है उन पर सूर्य का प्रभाव होता है। जिस प्रकार एस लेटर ऊपर और नीचे से खुला होता है, ठीक उसी प्रकार इस लेटर के व्यक्ति भी खुले विचारों वाले होते हैं। किताबी ज्ञान के अलावा व्यवहारिक ज्ञान भी इनके पास होता है। जहां से जो ज्ञान मिलता है उसे हासिल करने की कोशिश करते हैं। इसलिए इस लेटर के नाम वाले व्यक्ति बहुमुखी यानी मल्टीफेसेटेड प्रतिभा के धनी होते हैं। इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह अंदर से साफ दिल के होते हैं, लेकिन इनका क्रोध इन्हें लोगों की नज़र में उन बुरा बना देता है। सत्य और अपने अपने सिद्धांतों के लिए यह किसी से भी टकराने के लिए तैयार रहते हैं। जो पर्टिकुलर इनका बिलीफ है उसको ये सही समझ करके सामने वाले से कभी भी टकरा जाते हैं। वेरएज हर किसी को अपनी खुद की पर्सनल ओपिनियन रखने की पूरी राइट है, पर इन व्यक्तियों का ये मानना है जो इनका नज़रिया है किसी चीज़ को लेकर के वही सही है। इनमें खुद को श्रेष्ठ साबित करने पर एवं नेतृत्व की बड़ी चाहत होती है। सामाजिक जीवन में यह हंसमुख और मिलनसार होते हैं और ये हर पार्टी के उत्सवों का जमकर आनंद उठाते हैं। वैवाहिक जीवन की अगर बात की जाए तो अपना वर्चस्व बनाए रखने की कोशिश करते हैं। इसके कारण दाम्पत्य जीवन में आपसी तालमेल की कमी होती है। विवाह के बाद इस लेटर की महिलाओं को कोई प्रकार की समस्याएं का सामना करना पड़ता है, जबकि पुरुषों का जीवन विवाह के बाद अधिक सुखमय होता है। <clears throat> यह जिनसे प्यार करते हैं उनसे बहुत अधिक लगाव रखते हैं, जिसके कारण यह थोड़े शंकालु हो जाते हैं। जिनका नाम इस लेटर यानी कि एस लेटर से शुरू होता है वह काफ़ी मेहनती होते हैं, अपनी मेहनत और लग्न के धन्य होते हैं और भौतिक सुख सुविधा एवं मान सम्मान हासिल करते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं उन व्यक्तियों की जिनका की नाम टी से शुरू होता है। इन व्यक्तियों का नाम टी से शुरू होता है। टी से वे संतोषमृत तृप्ता नाम का उदाहरण होते हैं, यानी संतोषवृत्ति उनमें कूट कूट कर भरी होती है। ऐसे व्यक्ति अपनी उन्नति के लिए कभी कोई गलत तरीका इस्तेमाल नहीं करते, वरन न्याय और विवेक के आधार पर चलकर ही उन्नति और सुखी होते हैं। उन्हें अपने आप तथा अपनी योग्यता पर पूरा भरोसा होता है और स्वतंत्र निर्णय लेने की उनमें पूरी क्षमता होती है। वही उनका विशेष गुण होता है, किसी के दबाव में आकर वे अपने निर्णय या अपने मत को नहीं बदलते। एक बार निश्चय कर लेने या कोई विचार स्थिर कर लेने पर उसे बदलना उनके लिए कठिन होता है। ये उस पर अटल रहते हैं। वे अपने परिचितों तथा मित्रों में काफ़ी लोकप्रिय होते हैं और उन्हें अपनी प्रसन्नता का भागीदार भी बनाना चाहते हैं, जबकि कष्टों और मानसिक यातनाओं को अकेले ही सहन करने के तैयार रहते हैं।
सब कुछ प्रभु की कृपा मानकर इसे अपनी पूरी आस्था रखते हुए जीवन बिताते हैं। इस बात के लिए तर्क नहीं करते। प्रभु भक्ति, स्वामी भक्ति और देशभक्ति उनके विशिष्ट गुण होते हैं। अगर बात की जाए लेटर यू के बारे में, जो कि ट्वेंटी फर्स्ट लेटर है, इस लेटर की आकृति एक गहरे बर्तन के जैसी होती है। इसी प्रकार जिन व्यक्तियों का नाम का पहला लेटर यू होता है, उनकी सोच बहुत गहरी होती है। उनमें किसी भी बात को अपने अंदर पचा लेने की इच्छा क्षमता होती है। आप उनके साथ में एक पर्टिकुलर अगर वर्ड बोला जाए, कॉन्फिडांटे होता है, जो सबके सीक्रेट्स अपने साथ में सिक्योर रखता है। ये लोग उनमें से होते हैं। आप इनको अपनी कितनी भी गहरी से गहरी बात बता दीजिए, आप 110% श्योर हो सकते हैं ये दूसरों के साथ में कभी शेयर नहीं करेंगे उस बात को। भविष्य के प्रति अधिक सोच विचार नहीं करते, पर भगवान और भाग्य पर सब कुछ छोड़कर अपने लक्ष्य को पाने की कोशिश करते हैं। अक्सर इन्हें अपने प्रयास में सफलता भी मिलती है। जिनका नाम इस लेटर से शुरू होता है वह उदार होते हैं। अपने से ज़्यादा या अपने से जुड़े लोगों के बारे में सोचते हैं। चापलूस मित्र और मौकाप्रस्त लोगों से इन्हें सावधान रहना चाहिए, क्योंकि यह इनका फ़ायदा उठाने की कोशिश अवश्य करते हैं। ऐसे व्यक्ति बुद्धि और ज्ञान से जीवन में उन्नति का विचार रखते हैं। श्रृंगार और नित्य नई चीज़ों का जानने और इनको प्रयोग करने की इनमें हमेशा चाहत रहती है। ऐसे व्यक्ति में एक बड़ी खूबी यह होती है कि सफलता की ऊंचाइयों पर पहुंचने के बाद भी यह अहंकार को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते। कभी-कभी व्यवहार में हट दिख सकते हैं, लेकिन प्यार से समझाने पर मान भी जाते हैं। यू लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह रिश्तों को काफ़ी अहमियत देते हैं। बच्चों से इनका बेहद लगाव होता है और जिनसे प्यार करते हैं उनकी खुशी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हमेशा रहते हैं, हमेशा आमादा रहते हैं दूसरों को खुशी देखने के लिए। अगर अब बात की जाए लेटर वी के बारे में, ट्वेंटी सेकेंड इंग्लिश अल्फ़ाबेट, तो यह लेटर विजय का प्रतीक रहता है। जब ऐसे दिखाया जाता है यह विजय होता है। जिन लोगों के नाम का पहला लेटर वी होता है उनमें विजय पाने की बड़ी चाहत होती है। इनके व्यक्तित्व की एक बड़ी खूबी होती है कि यह धन और पद पाने के लिए संभव प्रयास हमेशा करते रहते हैं। इनमें सफलता भी मिलती है, लेकिन एक बार सफलता का स्वाद चख लेने के बाद अपनी स्थिति बनाए रखने के लिए बहुत ही सतर्क रहते हैं। इनमें भय रहता है कि जो स्थान आज सम्मान इन्हें मिला है, जो पाया है, कहीं वो कल खो ना बैठे। लेकिन जो चीज़ एक बार हासिल कर लेते हैं वह स्थायी तौर पर इनके पास रहती है।
इनमें वृद्धि होती है और कमी नहीं होती। वी लेटर से जिनका नाम शुरू होता है वह ज़िद्दी होते हैं, यह अपनी मर्जी से काम करना पसंद करते हैं। दबाव डालकर इनसे अगर कोई काम करवाने की कोशिश की जाए तो उलझा देने की इनमें प्रवृत्ति होती है। ये खुद में उलझ बैठते हैं, ये खुद की थिंकिंग क्लियर नहीं कर पाते अगर इनके ऊपर दबाव डाल दिया जाए तो। ये थोड़े आलसी भी होते हैं, लेकिन समय आने पर अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाते हैं। सामाजिक कार्यों से ये खुद को दूर रखने की कोशिश करते हैं, इस कारण लोग इन्हें असामाजिक भी समझते हैं। पर इसका कार्य यह है कि ये अपने आप को सेंटर ऑफ अट्रैक्शन, या जब इनके ऊपर अट्रैक्शन पड़ता है, काफ़ी लोग घूर के देखते हैं, तब इनको वो अच्छा नहीं लगता। उस वजह से सामाजिक कार्यों से दूर ही रह करके रहना अपने आप को ज़्यादा बेहतर मानते हैं। जबकि इस लेटर से जिनका नाम शुरू होता है उनमें किसी भी चीज़ को जानने की बड़ी उत्सुकता होती है। इसी उत्सुकता के चलते देश दुनिया के अलावा समाज और परिवार में होने वाली हर छोटी बड़ी घटनाओं पर इनका ध्यान अवश्य रहता है। अपने इस गुण के कारण यह पत्रकारिता, जनसंपर्क, अधिकारी तथा सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में अधिक सफल होते हैं। इस नाम के व्यक्ति भावुक होते हैं और प्यार से इनसे कोई भी काम करवाया जा सकता है। बस इनको प्यार से बोलने की ज़रूरत है कि तुम ही तो हो जो मेरा ये काम कर सकते हो, और ये कर बैठेंगे। लेकिन व्यवहार में परस्पर लेन देन की नीति रहती है। एक तरफा किसी को देते रहना इनसे पसंद नहीं होता। अगर आप इनसे प्यार से कुछ काम करवा भी लें तो वापस इनके लिए कुछ अच्छा करना आपको पड़ेगा ही। इंग्लिश अल्फ़ाबेट में जिनका नाम डब्ल्यू से शुरू होता है उनको मैं बोल सकता हूँ कि एड्रेनलिन जंकी होते हैं। इनको खतरा उठाना यानी एडवेंचर स्पोर्ट्स खेलना या तो कोई भी एडवेंचरस चीज़ करने में बड़ा मज़ा आता है। चाहे वो तैर कर समुद्र लांघना हो, दुर्गम पहाड़ चढ़ने हो, चाहे बड़ी से बड़ी कठिन से कठिन जगह पे हाइकिंग करना हो, इनको उसमें बहुत मज़ा आता है। कोई भी प्रकार के बहादुरी के काम इन्हें बहुत पसंद आते हैं। ये बहुत फुर्तीले होते हैं, इसी वजह से आलस्य इनके आसपास भी नहीं भटकता। असंभव कार्यों को करने में भी ये लोग जुट जाते हैं, परंतु इनका बुढ़ापा सुख से नहीं कटता। जो भी इन्होंने आज की तारीख में एड्रेनलिन जंकी की वजह से, एक नॉर्मल सी बात है, एड्रेनलिन जंकी जिसको हम बोलते हैं, जब तक उसको लाइफ में वो एक्साइटमेंट नहीं मिलेगा तब तक वो खुश नहीं होता। वेरेज जिन नाम डब्लू से शुरू हो रहा है, अगर वो शुरू की प्रवृत्ति ही उनकी एड्रेनलिन जंकी की रही है, तो ओल्ड एज में जब आपकी बॉडी आपका साथ नहीं देती, जो आपका कैरेक्टरिस्टिक है, बेसिक आपकी कैरेक्टरिस्टिक है, उसका साथ नहीं देगी, तो नॉर्मल सी बात है कि आपका बुढ़ापा जिस तरीके से कटना चाहिए था उतना हैप्पी नहीं कटेगा। फिजिकली आप फिट ज़रूर होंगे, पर जो आपको करना पसंद था अब आप वो नहीं कर पाएंगे।
अब हम बात करने जा रहे हैं लेटर एक्स के बारे में। भारत में बहुत ही कम लोग होंगे, चुनिंदा लोग होंगे जिनका कि नाम अक्सर एक्स से शुरू होता है। ऐसे व्यक्ति स्वभाव में लापरवाह होते हैं तथा अपने जाल में स्वयं ही उलझ जाते हैं। अपनी तारीफ स्वयं करना, गप्पे हाँकना और बढ़ चढ़कर प्रदर्शन करना इन्हें बड़ा रुचिकर लगता है। उत्तरदायित्व तो वे ले ही नहीं सकते और कोई महत्वपूर्ण कार्य भी अपने हाथ में नहीं ले पाते। ऐसे ही व्यक्तियों को सदा असफल व्यक्ति की संज्ञा दी जाती है। अंग्रेजी वर्णमाला के वाई अक्षर से अगर आपका नाम शुरू होता है तो आप जान लीजिए जीवन धारा से कटे कटे रहते हैं आप, क्योंकि आत्मकेंद्रित और अपने आप में मस्त रहने वाले जीव होते हैं आप। जीवन में जिन लोगों का नाम वाई से शुरू होता है, किसी एक ध्येय को स्वीकार करके जीवन पर उसी की प्राप्ति के लिए कार्य करते रहते हैं। संसार में इनका योगदान अपने ही ढंग का एवं अनोखा होता है। अब हम बात करने जा रहे हैं उन लोगों की जिनका की नाम जेड से शुरू होता है। बहुत ही कम लोग होंगे ऐसे इंडिया के अंदर, भारत के अंदर अगर हम देखें, जिनका की नाम जेड से शुरू होता है। ये बात इनके बारे में जान लेना अवश्य बहुत ही ज़रूरी है कि ऐसे लोग तुनक मिजाजी होते हैं, इमीडिएट रिएक्शन देते हैं। आप इनसे कुछ भी बोलिए, कुछ भी गलत बोलिए, ये फटाफट से फूट जाते हैं, उफन जाते हैं। ये एक्सप्लोडिंग personality बोलें इसको या इमीडिएट रिएक्टिव personality बोलें, ये होती है। हटी और ज़िद्दी भी होते हैं ऐसे लोग। इनमें दूसरों को नष्ट करने की भावना भरी रहती है और पीढ़ियों तक बैर पालते रहते हैं। क्रोधी और अविवेका होने पर भी वे वीरता के क्षेत्र में अद्वितीय सिद्ध होते हैं। वे अच्छे कूटनीतिज्ञ भी होते हैं, इसमें सफलता भी प्राप्त करते हैं। आप किसी व्यक्ति के नाम के प्रथम अक्षर से ही उसके चरित्र व स्वभाव की पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इस कार्य के लिए अक्षरों के स्वभाव और गुणों की जानकारी होना आवश्यक है। राशि से फलादेश देखते समय यदि नाम के अक्षरों के स्वभाव को भी ध्यान में रखा जाएगा तो और अधिक सफलता प्राप्त होगी। इसी के साथ आज ही प्रोग्राम अंत करने की इजाज़त चाहूँगा और वादा करता हूँ बहुत ही जल्द और इसी सब्जेक्ट से जुड़े वीडियो आपको भेजता रहूँगा। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो ये वीडियो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई आपका दोस्त है जिसके कि ऊपर ये एकदम सटीक बैठा है, इस वीडियो को ज़रूर उसके साथ में शेयर करें और उसको बताएं कि वो कितने अनमोल है। धन्यवाद।